Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे life in the Ganga-Brahmaputra Basin. इस टॉपिक को हम पढ़ने वाले हैं। देखिए, हमारा जो चैप्टर है उसमें हमने आपको दो पिलर बताए थे, या फिर दो पार्ट्स में आप डिवाइड कर लो चैप्टर को। एक हम देखेंगे ट्रॉपिकल एरिया में लाइफ, दूसरा देखेंगे सब ट्रॉपिकल एरिया में लाइफ। ट्रॉपिकल एरिया में जो लाइफ होती है तो उसमें हमने क्या देखा? ट्रॉपिकल एरिया में जो लाइफ होती है तो उसमें हमने समझा कि किस तरह से अमेज़न बेसिन के एग्जाम्पल के थ्रू आप देख सकते हो कि हाँ ट्रॉपिकल एरिया में ऐसे लोग जीते थे, ये जीवन था लोगों का, ठीक है, मतलब आज भी जी रहे हैं, तो वहां का कल्चर क्या है, लोगों का रहने सहने का तरीका क्या है, उसकी Geography समझाई पूरी मैंने, वहां का क्लाइमेट कैसा होगा, ये सारी चीजें हम डिस्कस कर चुके हैं। अब ठीक उसी तरह से हम एक कंपैरेटिव स्टडी करेंगे किस चीज की, life in the subtropical region. तो Human Environment Interactions में हम सब ट्रॉपिकल रीजन के बारे में पढ़ेंगे, समझेंगे। फाइन। अब देखो क्या है यहाँ पे, तो जैसे क्या है, एक गंगा रिवर है, एक Brahmaputra रिवर है। अब दोनों मिलके क्या बनाती है, Ganga-Brahmaputra Basin बनाती है, Ganga-Brahmaputra Basin बनाती है। ये पूरी गंगा रिवर, ये पूरी Brahmaputra रिवर, दोनों मिलेगी तो क्या बनाएगी, Ganga-Brahmaputra Basin. आया समझ में ये? बोलो हाँ, ठीक है। अब ये Ganga-Brahmaputra Basin, तो इसकी Geography को जरा समझो थोड़ा सा, ठीक है, Geography समझने की कोशिश करना। सब ट्रॉपिकल कैसे हो गया, तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नीचे नीचे क्या है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नीचे नीचे ट्रॉपिकल, ठीक। अब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर ऊपर क्या है, तो ये है सब ट्रॉपिकल, फाइन। अब ये जो सब ट्रॉपिकल रीजन है ये वाला, क्योंकि सब ट्रॉपिकल रीजन में लाई करता है, इसीलिए हम इस, अ, बेसिन को, Ganga-Brahmaputra Basin को रेफरेंस में लेके इस टॉपिक को पढ़ने की कोशिश करेंगे। फाइन। आगे देखो क्या है, ठीक है। अब आगे अगली चीज है, it lies in the subtropical region, पता है हमें। अगला क्या है, the tributaries of river Ganga like the Ghaghara, the Son, the Chambal, the Gandak, the Kosi, ठीक है, and the tributaries of Brahmaputra drain it. अब क्या है, ये जो पूरा बेसिन बनता है ना, जिसे बेसिन कहते हैं हम, कैचमेंट एरिया जो रहता है, तो वो किससे बनता है पता है? एक तो मेन रिवर हो गई, तो मेन रिवर जैसे हो गई गंगा, ठीक है, मेन रिवर हो गई गंगा। अब गंगा रिवर में क्या है, गंगा रिवर में उसकी tributaries, tributaries डिस्ट्रीब्यूटरीज पहले भी बता चुका हूं, एक बार और समझाता हूं। देखो, तो जैसे मेन रिवर जा रही है, मेन रिवर में अगर कोई रिवर आके मिल रही है, मतलब एक मेन रिवर में इफ, ठीक है, if the main river is receiving a tribute from another river, it is known as its tributary. Simple सी चीज ऐसे ध्यान रख लो, जो अपना पानी ले जाके ट्रिब्यूट करेगी वो ट्रिब्यूटरी हो गई है, ठीक है। तो ये ट्रिब्यूटरी। अब क्या होता है, तो जो बेसिन बनता है, तो गंगा रिवर की जितनी भी रिवर्स मिल रही है गंगा में, वो tributaries गंगा की, वैसे ही Brahmaputra रिवर की जो tributaries है, तो, अ, Brahmaputra में क्या देख लोगे आप, Brahmaputra में जैसे लोहित वगैरह जो होती है, तो इसकी ट्रिब्यूटरी है Brahmaputra रिवर की, ठीक है। ये Brahmaputra रिवर की tributaries, ये सा-, ये सारी रिवर्स मिलने के बाद में क्या करती है, बहते हुए जाती है और एक पूरा कैचमेंट एरिया बनाती है, जिसे हम Ganga-Brahmaputra प्लेन के नाम से, ओ, Ganga-Brahmaputra Basin के नाम से जानते हैं, ठीक है। ये Ganga-Brahmaputra Basin है।
आ गया समझ में Ganga-Brahmaputra basin. अब देखो क्या है, तो इसकी Geography अगर हम समझे कि यहाँ पे और क्या-क्या चीजें हैं, तो सिर्फ नदियां ही नहीं है ना, नदी के अलावा जैसे क्या है प्लेन एरियाज हैं, तो Ganga-Brahmaputra प्लेन्स होते हैं। प्लेन्स क्या है कि जो न, जैसे ये नदी है, अब ये नदी क्या लाती है अपने साथ मिट्टी कण लाती है, ठीक है, तो ये मिट्टी वगैरह सब जमा हो जाती है ना, जो यहाँ पे डिपॉजिट हो जाती है, तो वो क्या बना देती है, एक प्लेन एरिया बना देती है। तो इस तरह से हर नदी के आजू बाजू में प्लेन एरियाज रहते हैं जो कि फर्टाइल रहते हैं, ठीक है। तो प्लेन्स हैं, माउंटेन्स हैं बहुत ज्यादा Geography में अगर हम देखेंगे ना, तो Ganga-Brahmaputra वाला जो एरिया है, तो यहाँ पे ऐसा तो है, है नहीं कि कोई आ, भगवान ने किसी प्रकार का क्या कह सकते हैं कि नलवल खोल दिया है। यहाँ पे Geography के कारण ही नदियां हैं बहुत सारी। Geography क्या है कि यहाँ माउंटेन्स हैं बड़े बड़े, ठीक है, तो हिमालयाज हैं। अब ये हिमालयाज जो है, तो हिमालयाज में क्या ऊपर बर्फ जमती है, ग्लेशियर्स बन जाते हैं, वो ग्लेशियर से पानी मिलता रहता है, इस कारण से रिवर क्या हो जाती है, पेरिनियल हो जाती है, साल भर बहती रहती है, ठीक है। तो प्लेन्स है, माउंटेन्स है, ऑक्सबो लेक्स बनते हैं यहाँ पे, ठीक है। ऑक्सबो लेक्स इंटरेस्टिंग चीज है। ये रिवर्स क्या करती है, प्लेन एरिया में आने के बाद में इस तरह से बहुत ज्यादा मियांडर्स बनाती है, ठीक है। अब जब ये बहुत ज्यादा मियांडर्स बनाती है तो क्या होगा, मान लो कि किसी दिन बहुत तेजी से पानी आया और रिवर का एक लूप कट ऑफ हो गया, ठीक है, एक लूप कट ऑफ हो गया, वो पूरा मिट जाएगा, टच करूंगा तो। चलो फिर से समझा तो देखो क्या होता है कि हाँ अब सही रहेगा, ठीक है। ये रिवर के क्या है, इस तरह से बहुत सारे लूप्स बनते हैं। रिवर्स क्या करती है, मैंडर बनाते हुए चलती है ना रिवर, ऐसा तो नहीं कि सीधे सीधे जाएगी एकदम बस चलते रहो चलते रहो। रिवर क्या करेगी, बहुत सारे लूप्स बनाती है, मैंडर्स बनाती है, मोड़ होते हैं जो रिवर में। अब क्या होता है, तो ये मैंडर्स बन रहे हैं और किसी दिन क्या होता है कि रिवर अपना कोर्स अगर चेंज कर लेती है, ठीक है, ज्यादा बारिश वगैरह हो जाती है तो रिवर ने रास्ता चेंज कर लिया, तो ये जो ऊपर का ऐसा जो लूप रहता है, ठीक है, फिर मिट गया, चलो चलो, तो ऊपर का जो लूप रहता है ना, ऊपर का ये जो लूप रहता है ये क्या अलग कट ऑफ हो जाता है उससे, ठीक है, बाहर निकल जाता है अलग। तो अब जब ये बाहर निकल जाता है ऐसा, तो देखो नदी ने जो सालों पहले क्या बनाया था, डिप्रेशन बनाया था, जो गड्ढा बनाया था वो तो रहेगा, ठीक है, तो यहाँ पे बारिश में पानी भर जाएगा इस तरह से, तो एक लेक बन जाता है ऐसा जो ऑक्स बो की तरह होता है। ऑक्स क्या होता है, तो ऑक्स तो पता ही है आपको, जैसे ये मान लो ड्राइंग पे आपको हंसना नहीं है, ठीक है, ये एक ऑक्स है, ये इसका मुंह है, ये इसके सिंग है, क्लियर। तो अब ये ऑक्स जो है, एक दो तीन चार, एक पूंछ, ठीक है, तो ऑक्सबो लेक में क्या होता है कि आप ऑक्स का ये बो देखो ना पीछे जो उसके कंधे पे रहता है, तो उसकी तरह दिखता है ये लेक, तो इसे इसलिए ऑक्सबो लेक कहा जाता है। फाइन, ये सारा सब कुछ हो गया। अब ये Geography है वहां की, तो मतलब ये सारे फीचर्स देखने को मिलते हैं, प्लेन्स देखने को मिलेंगे, माउंटेन्स देखने को मिलेंगे, ऑक्सबो लेक्स देखने को मिलेंगे। यहाँ पे मानसून टाइप ऑफ क्लाइमेट होता है Ganga-Brahmaputra प्लेन में। क्लाइमेट समझ लो, देखो हमने वहां पे क्या देखा था कि वहां पे एक तरह से हम देखें तो इक्वेटोरियल एरिया होता है वहां पे, मतलब अमेज़न बेसिन में इक्वेटोरियल रीजन होता है, तो बहुत ज्यादा बारिश होती है वहां पे, ठीक है, तो वहां पे क्या है, रेन फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं। लेकिन हमारे यहाँ क्या होगा, मानसून टाइप ऑफ क्लाइमेट, क्योंकि हम देखते हैं कि टाइम के एक पीरियड में, मतलब साल के एक पीरियड में, यानी कि जो जुलाई अगस्त जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, तो इन टाइम पीरियड में क्या होता है, यहाँ पे बारिश होती है। क्यों? क्योंकि विंड्स जो आती हैं ओशियन से, ठीक है, तो साउथ वेस्ट विंड्स जो आती है वो क्या लेके आती है अपने साथ में, मॉइस्चर लेके आती है। वो मॉइस्चर जो लेके आती है तो मॉइस्चर प्रेसिपिटेट करते हुए जाती है, तो इस कारण से क्या होता है, यहाँ पे बारिश बहुत होती है हमारे यहाँ उन चार महीनों में। लेकिन अमेज़न बेसिन में तो क्या है कि बारह महीने बारिश होती रहती है। तो ये हमारे यहाँ की Geography है, मतलब Ganga-Brahmaputra प्लेन की Geography है, ठीक है। आगे देखो कि आप यहाँ पे प्लेन्स हैं, तो जैसे प्लेन्स में, प्लेन्स का फायदा क्या है, they are suitable for agriculture, plain area है, फर्टाइल है, पानी भी है, खूब खेती करो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, cultivation of paddy, wheat, maize, sorghum, grams, millets, तरह तरह की सात सौ सतहत्तर प्रकार के अनाज हमारे देश में क्या किए जाते हैं, ग्रो किए जाते हैं। तो ये हमारी Geography का हमें एडवांटेज मिला। Ganga-Brahmaputra प्लेन में लोगों की source of, main source of livelihood क्या रहा है एंशिएंट टाइम्स अगर देखते हैं तो आज चीजें बदल गई है, लेकिन पहले अधिकतर लोग क्या थे, एग्रीकल्चरल, अ, मतलब एग्रीकल्चरली डिपेंडेंट होते थे, ठीक है, उनका main source of livelihood agriculture होता था। फाइन। अब क्या है, cash crops like sugar cane and jute are also grown, banana and tea plantation are also perform. तो कैश क्रॉप्स में जैसे शुगर केन ग्रो किया जाता है, जूट ग्रो किया जाता है। जूट और शुगर केन ऐसी क्रॉप्स हैं जिन्हें पानी बहुत लगता है, और क्योंकि उन एरियाज में बहुत सारी रिवर्स हैं तो पानी मिल जाता है, तो ये क्रॉप्स ग्रो की जाती है। उसके बाद में क्या है, बनाना एंड टी प्लांटेशन, ये परफॉर्म किया जाता है भैया, ठीक है। बनाना समझते हैं आप, केला, ठीक है। टी प्लांटेशन तो जैसे अब क्या होता है, असम वगैरह वाला जो एरिया है वहां पे इस तरह के हिल्स हैं। अब वो हिल्स जो है तो क्या है, स्लोप है बहुत ज्यादा, तो वहां पे, अ, ड्रिजल्स भी होते रहते हैं, मतलब बूंदाबांदी होती रहती है। तो जिस तरह का क्लाइमेट टी कल्टीवेशन के लिए चाहिए रहता है वैसा क्लाइमेट मिल जाता है फेवरेबल, तो यहाँ पे टी प्लांटेशन होते हैं बहुत ज्यादा, ठीक है। आगे क्या है, silk is produced through the cultivation of silk worms in parts of Bihar and Assam. और देखो तो अब इन्होंने बोला खेती तो सारी कर ली, अब क्या कर सकते हैं हम, सिल्क प्रोडक्शन कर सकते हैं। तो सिल्क वॉर्म्स वगैरह जो होते हैं, तो इस तरह से सिल्क वॉर्म्स को क्या किया जाता है, रियर किया जाता है, पाला जाता है। सोचो आप कीड़े को भी पाल लेते हैं हम, ठीक है। मलबरी लीव्स खिलाते हैं, मलबरी लीव्स, शहतूत खाया आपने? शहतूत एक छोटा सा खट्टा सा होता है, एकदम मजेदार चीज होती है वो, ठीक है। तो शहतूत खिला, शहतूत की पत्तियां खिलाते हैं, शहतूत हम खिलाते हैं, पत्तियां इनको खिलाते हैं, फिर ये हमें सिल्क देती है, क्लियर है। तो मलबरी, अ, लीव्स पे ये फीड करती है। और उसके बाद में जैसे पैडी कल्टीवेशन, तो अब देखो यहाँ पे पानी भरा हुआ दिख रहा है ये, ठीक है, ये पानी भरा हुआ दिख रहा है, तो बहुत ज्यादा पानी लगता है राइस कल्टीवेशन में, क्लियर। उसके बाद में हाँ, और आगे बताता हूँ फीचर क्या है। अब वेजिटेशन की अगर बात करें कि किस प्रकार के पेड़ पौधे सारी चीजें पाई जाती है, तो ये देखो मैंने मेन सोर्स ऑफ लाइवलीहुड बता दिया, Geography से कनेक्ट कर दिया कि प्लेन एरिया है तो हमें क्या एडवांटेज है, ठीक है। अब आगे देखते हैं अगर तो यहाँ का वेजिटेशन कैसा है, किस तरह के पेड़ पौधे ये सारी चीजें पाई जाती है। तो the Ganga and Brahmaputra plains, ठीक है, plain, have, plain have, the Ganga and Brahmaputra plain have tropical deciduous trees, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, ट्रॉपिकल डेसिडियस। ट्रॉपिकल डेसिडियस क्या होता है उसे समझना। तो अब हमारा कुछ पार्ट तो जैसे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यहाँ से निकलता है तो ये पार्ट तो ट्रॉपिकल एरिया में आता है, ठीक है। अब ट्रॉपिकल एरिया में आता है तो यहाँ पे जैसे ज्यादा बारिश हो रही है वेस्टर्न घाट में, मान लो बारिश खूब हो रही है, तो यहाँ ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट होंगे क्योंकि बारिश ज्यादा हो रही है, तो यहाँ पे हमेशा हरे भरे रहने वाले पेड़ पाए जाएँगे। लेकिन अब इन एरियाज में उतनी बारिश नहीं होती, तो यहाँ डेसिडियस होते हैं थोड़े से, मतलब ऐसे पेड़ पौधे होते हैं जो क्या होता है कि जब बारिश नहीं रहती तो समर्स वगैरह में क्या कर देते हैं, अपनी लीव्स को शेड कर देते हैं, पत्तियाँ गिर जाती है। आपने देखा होगा ना जंगलों में पेड़ जो रहते हैं गर्मियों में क्या हो जाते हैं, पूरे बंजर से दिखने लगते हैं, तो वो लीव शेडिंग पीरियड होता है, ठीक है, वो अपनी लीव्स को शेड करते हैं। तो ये ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है। Tropical deciduous trees grow in Ganga Brahmaputra plain along with teak, sal and peepal. तो ये पेड़ के एग्जांपल हो गए, टीक, साल, पीपल। पीपल का पेड़ होता है बड़ा सा बहुत, ठीक है, ये सारे पेड़ ग्रो होते हैं। फिर क्या होता है, thick bamboo groves are common in Brahmaputra plain. अब देखो क्या होता है, आपने अगर देखा होगा नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स कुछ कुछ मूवीज में जैसे आते हैं, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स क्या है हमारे, तो ये भी देखो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स, ठीक है। तो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स ये हमारे ये वाले जो पार्ट है, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा, आसाम, सिक्किम, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश, तो ये सेवन सिस्टर्स हैं हमारी, ये वाले जो स्टेट्स हैं, इन स्टेट्स में क्या होता है, इन स्टेट्स में Brahmaputra रिवर बहते हुए आती है, मेनली आसाम में जैसे। तो ये जो स्टेट्स हैं यहाँ पे जो वेजिटेशन है ना, तो यहाँ का वेजिटेशन मेनली क्या है, यहाँ पे आप देखोगे बहुत सारे बैम्बू ग्रूव्स, जो बाँस होता है ना, बाँस समझते हो आप, बैम्बू बाँस को कहते हैं, तो वो बैम्बू ग्रूव्स ग्रो होते हैं। वो ऐसा पता है ग्रास होती है वो, अगर आप देखोगे बोटानिकली तो उस चीज को ग्रास की कैटेगरी में डाला गया है, किसे, बैम्बू को, तो वो बहुत ज्यादा ग्रो हो जाते हैं बड़े बड़े। तो आप जो मैं बताना चाहता था मूवीज वगैरह में आप देखोगे तो अगर कहीं नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट को दिखाया गया है, वहां की अगर क्लिपिंग्स है, तो वहां का वेजिटेशन आपको कैसा देखने को मिलेगा, वहां का वेजिटेशन आपको देखने को मिलेगा बहुत ज्यादा बुशेस हैं, बहुत सारा, बहुत ज्यादा क्या है, पेड़ पौधे हैं, और पेड़ पौधों में आपको बैम्बू ही बैम्बू दिखना है, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद में क्या है, the delta area is covered with mangrove forest. हाँ जी, मैंग्रोव फॉरेस्ट आ गया, पहले फॉरेस्ट दिखा देता हूं। अब जितने लोगों को आज तक ये गलतफहमी थी कि मैंग्रोव फॉरेस्ट में कहीं मैंगो वैंगो लगते होंगे, तो मैंगो नहीं है यहाँ पे, ठीक है। मैंग्रोव फॉरेस्ट में क्या होता है, तो इस तरह से आप देखोगे ओशियन जो कोस्टल रीजन होता है, जो समुद्री तट होता है, तो समुद्र वाले रीजन में क्या होता है, समुद्र वाले रीजन में इस तरह से पेड़ जो रहते हैं तो वो पेड़ ग्रो होते हैं, इनकी रूट जो रहती है, ऐसे पेड़ जिनकी जड़ें जमीन से ऊपर होती है, ठीक है। अब यहाँ तो जमीन क्या है, समुद्र रहता है ना, तो हाई टाइड्स लो टाइड्स होती रहती है, तो समुद्र के कारण क्या होता है, समुद्र के कारण यहाँ पे पानी जो है तो वो अलग तरह से कभी चढ़ता है बढ़ता है, और ये पेड़ जो रहते हैं तो आपस में इंटरलॉक्ड रहते हैं ऐसे, ये इनकी जड़ें जो हैं तो बहुत सारे एक मतलब नेचुरल बाउंड्री हो जाती है, ये पेड़ निकल गए ऊपर और इनकी जड़ें आपस में ऐसी जुड़ी हुई रहती है, ठीक है। तो ये ये ऊपर पौधा है, ठीक है, ये जड़ें और पानी यहाँ तक जैसे डूबा रहता है कभी, ठीक है, कभी क्या होता है पानी का लेवल यहाँ होता है तो जड़ें हमें दिखने लगती है। तो इस तरह से क्या होता है, ग्रो होते हैं मैंग्रोव्स। ये फोटो में देख लो, आपको समझ आएगा कि जड़ें यहाँ है, पानी नीचे, ठीक है। अब एक जब हाई टाइड होगी तो पानी यहाँ तक आ जाएगा, क्लियर। तो मैंग्रोव वेजिटेशन ये सारी चीजें पाई जाती है। आ, अब देखो क्या है, आगे, in, in parts of Uttarakhand, Sikkim and Arunachal Pradesh coniferous trees like pine, pine, deodar and fir can be seen. अब देखो क्या है, अगर आप इंडिया में देखते हैं Ganga-Brahmaputra प्लेन को, चलो यहां पे दिखाता हूं मैं, Ganga-Brahmaputra प्लेन को देखते हो तो Ganga-Brahmaputra प्लेन में, आ, मतलब Ganga-Brahmaputra basin जो है तो इसमें प्लेन एरिया आ गया ये वाला, चलो प्लेन आ गया, ठीक है। प्लेन के बाद में हमने क्या देखा कि ये यहाँ पे माउंटेनियस एरियाज भी है, नेपाल वगैरह, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड जो है, ठीक है, सिक्किम जो है, तो ये एरिया ऐसा है Ganga-Brahmaputra basin का जहां पे क्या है, पहाड़ है। अब पहाड़ पे आप जैसे जैसे ऊपर बढ़ते जाओगे तो वहां वेजिटेशन बदलते जाएगा, ठीक। अब जब वहां पे आप ऊपर जाते जाओगे वेजिटेशन बदलते जाएगा, ये मैंने आपको समझाया है सारी चीजें वेजिटेशन वाले चैप्टर में, क्लियर। तो अब जब क्या होता है वेजिटेशन बदलते जाता है तो वहां पे ऐसा नहीं करना है हम आपको ऐसे मतलब इस तरह से रिएक्ट नहीं करना, मुझे पता है कुछ लोग सोच रहे होंगे कब पढ़ाया था, तो ध्यान करो जब हमने अलग-अलग वेजिटेशन जोन्स पढ़े थे वर्ल्ड के, तो मैं खास करके इंडिया के जब पढ़े थे मैंने आपको समझाया था कि जैसे जैसे आप जमीन से ऊपर जाओगे ना तो आपका वेजिटेशन बदलने लगता है, तो वहां पे कोनिफेरस फॉरेस्ट वगैरह ये सारी चीजें इस तरह के पेड़ देखने को मिलेंगे, क्लियर। तो वही हुआ यहाँ पे कि अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, उत्तराखंड, इन पार्ट्स में क्या देखने को मिलेगा आपको, कोनिफेरस ट्री, मतलब इस तरह के पेड़ जिनके आ, कोन बन जाते हैं ना, जो पेड़ क्रिसमस ट्री टाइप, टाइप से, तो पाइन हो गया, देवदार हो गया, फिर हो गया, इस तरह के पेड़ देखने को मिलता है, ठीक है। आगे क्या है, आगे ये है, तो ये मैंग्रोव्स हो गया, पैडी कल्टीवेशन, ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी है। अब वाइल्ड लाइफ की अगर बात करें हम तो वेजिटेशन हो गया, क्लाइमेट हो गया, वहां के लोगों का काम क्या होता है, सोर्स ऑफ लाइवलीहुड, ये सब कुछ देख लिया आपने। अभी तक जो पढ़ा था इस चैप्टर में, जो हमने आ, कह सकते हैं ये वाला ट्रॉपिकल रीजन का जो पार्ट पढ़ा था उसमें अलग-अलग टॉपिक दिए थे बुक में, ये वाला एक साथ दिया है पूरा Ganga-Brahmaputra basin का, तो एक साथ पढ़ेंगे हम, ठीक है। अब वेजिटेशन में, वाइल्ड लाइफ में क्या है देखो, तो elephants, tiger, deer, monkey are common, सारे सब कुछ देखे हुए आपने, ठीक है। The one horn rhinoceros is found in Brahmaputra plain, तो काजीरंगा नेशनल पार्क सुना है काजीरंगा नेशनल पार्क के बारे में, तो वहां पे वन हॉर्न राइनोसोरस मतलब एक नाक वाला, ठीक है, एक सिंग वाला राइनोसोरस, ये बड़ा सा खतरनाक सा दिखने वाला, लेकिन आ, बल्कि दिखता है लेकिन मासूम भी लगता है मुझे तो ये, ठीक है, और होता भी है मासूम प्यारा सा, ठीक है, ये पाया जाता है। फिर क्या है, Bengal tiger, crocodile, alligator are found in delta area. अब ये कहीं से कहीं तक मासूम नहीं लगते हैं और ठीक, तो ये भी पाए जाते हैं डेल्टा रीजन में, नदियों के किनारे पे अगर आप देखोगे तो ये आपको अपना मुंह खोलते हुए दिख जाएंगे, बस पास मत चले जाना उनके गलती से भी। तो ये सारे जानवर क्या होते हैं, ये सारे जानवर देखने को मिलते हैं, wild life, rich wild life. जिस तरह से हमने अमेज़न बेसिन का देखा था, वहां पे जितनी रिच वाइल्ड लाइफ थी वहीं यहां पे भी उतनी ही रिच वाइल्ड लाइफ देखने को मिलती है, क्लियर। अब क्या होता है, variety of fish are Are found here, ठीक है, लिखने में कुछ कुछ गड़बड़ करते हैं यहाँ पे जो बैठते हैं ये। अब क्या होता है, varieties of fish are found here such as the rohu, ठीक है, कटला एंड हिल्सा। तो ये फिश की भी अगर आप देखोगे तो दोनों ब्रैकिश भी और फ्रेश वाटर भी, ठीक है, क्योंकि अब ये Ganga-Brahmaputra प्लेन जो है तो अल्टीमेटली कहाँ जाने वाला है, Ganga-Brahmaputra प्लेन अगर देखोगे आप तो समुद्र में जाके मिलेगा ये, ठीक है, समुद्र में जाके बे ऑफ बंगाल में। अब क्या होता है तो यहाँ पे मछलियां कुछ ऐसी भी जो अंदर की तरफ माइग्रेट कर जाती है, तो ब्रैकिश वाटर फिश भी कहलाती है, ठीक है, मतलब जो खारे पानी में पाई जाती है। उसके बाद में फ्रेश वाटर फिश, फिश भी पाई जाती है, तो रोहू वगैरह जो होती है इनकी मार्केट में डिमांड भी बहुत ज़्यादा होती है, मैं नहीं खाता हूँ फिर भी पता है मुझे। अब देखो क्या है, तो ये सारी मछलियां पाई जाती है यहाँ पे, clear. Develop transportation in basin. अब देखो क्या है, मैंने आपको ट्रांसपोर्ट ट्रेड कम्युनिकेशन वाला जो चैप्टर था, trade transport, wait a second, settlement transport और कम्युनिकेशन, ये वाला जो चैप्टर था, तो इस चैप्टर में बताया भी था कि क्या होता है कि वाटरवेज में अब दो तरह के, इनलैंड और क्या होते हैं, सी रूट्स होते हैं। तो इनलैंड वाटरवेज जो होते हैं, तो अब क्योंकि दो दो नदियां हैं, दो नदी बड़ी है, लेकिन इसके अलावा भी जैसे यमुना भी एक बड़ी नदी है, Brahmaputra से जो मतलब गंगा में जो जाके मिल रही है, तो ये बड़ी बड़ी जो रिवर्स है, इन रिवर्स पे क्या होता है, आसान, बहुत आसानी से बोट्स वगैरह जो है, ठीक है, तो वाटरवेज डेवलप किए जा सकते हो, डेवलप किए गए हैं। और यहाँ पे क्या चलता है, तो डेवलप ट्रांसपोर्टेशन है यहाँ पे, ये पूरा जो बेसिन है यहाँ पे बहुत ज्यादा डेवलप ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है, तो बहुत सारी बोट्स वगैरह क्या करती है, चलती है यहाँ पे, क्लियर है। अब ये जो एरिया है Ganga-Brahmaputra वाला, ये बहुत ज्यादा टूरिज्म को भी रिसीव करता है, टूरिस्ट को भी अट्रैक्ट करता है, वर्ल्ड वाइड से क्या देखने को मिलता है, टूरिस्ट आते हैं, और डोमेस्टिकली भी लोग जो है तो जैसे मथुरा वृंदावन वगैरह यहाँ घूमते फिरते रहते हैं, ठीक है। तो दोनों नेचर, अब जैसे आप नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में जाओगे तो सिक्किम वगैरह, आसाम वगैरह, वहां पे दार्जिलिंग वार्जिलिंग लोग घूमते हैं, तो नेचुरल ब्यूटी के कारण भी और रिलीजियस पर्पस के कारण भी, ठीक है, बहुत सारे मंदिर मंदिर वगैरह ये सारा सब कुछ है। तो इन सारी चीजों के चलते टूरिज्म भी जो है यहाँ पे बहुत ज्यादा ग्रो कर गया, ठीक, टूरिज्म भी Ganga-Brahmaputra basin में बहुत एक बड़े स्केल पे ग्रो करा है। नेक्स्ट पॉपुलेशन। अब देखो ये पॉपुलेशन क्या है, एक चैलेंज बन जाती है, लेकिन हमने देखा सारा सब कुछ काशी वाराणसी वगैरह में लोग घूमने जा रहे हैं, लोग सेटल भी हो रहे हैं। उत्तर प्रदेश आपको पता है हमारी कंट्री का सबसे ज्यादा पॉपुलेटेड स्टेट है, ठीक है, सबसे ज्यादा पॉपुलस स्टेट है, पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है उत्तर प्रदेश की। अब उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन इतनी ज्यादा है तो आप ये मत सोचो कि बहुत ज्यादा पॉपुलेशन तो बढ़िया चाइना को मारपीट के आ जाएंगे हम लोग, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो पॉपुलेशन चैलेंज बन रही है, क्यों? क्योंकि पॉपुलेशन के कर, क्या कर रही है, कहीं ना कहीं पॉल्यूशन फैला रही है। पॉपुलेशन पॉल्यूशन कैसे फैला रही है कि आप देखते हो कि रिलीजियस एक्टिविटीज हो रही है, लोग रिलीजियस, रिलीजियस टूरिज्म के नाम पे जा रहे हैं, घूमने जा रहे हैं, तो वो क्या कर रहे हैं, अपना कचरा तो सारा वहीं नदी तालाबों में फेंक दे रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये पॉपुलेशन जो है वो एक पॉल्यूशन भी क्रिएट कर रही है, ठीक है। अब ये देखो ट्रांसपोर्टेशन, इनलैंड ट्रांसपोर्टेशन जैसे डेवलप हो गया, ठीक है। उसके बाद में क्या है, बहुत सारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज भी है। मैंने आपको बताया कि वाइल्ड लाइफ है यहाँ पे, टाइगर वगैरह सब कुछ पाए जाते हैं। तो ये जो फॉरेस्टेड ट्रैक्स हैं वहाँ पे wild life sanctuaries, national park वगैरह बना दिए गए हैं। तो जैसे काजीरंगा एक बताया, दूसरा मानस है, मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है। फिर ये रिलीजियस टूरिज्म को अट्रैक्ट करता तो वाराणसी घाट, ठीक। ये सारी क्या है हमारे देश में ब्यूटी है। और ब्यूटी के अलावा हम जो देखेंगे तो Geography के पर्सपेक्टिव से मैंने आपको ह्यूमन इन्वायरमेंट समझाया कि Ganga-Brahmaputra में किस तरह का Human Environment देखने को मिलता है। फाइनली खत्म, ठीक है। तो ये टॉपिक था, पूरा बड़ा था, समझा दिया सारी चीजें। I hope आपको समझ में आई है। किसी प्रकार का डाउट है तो क्या करना है, कमेंट सेक्शन आपका इंतजार कर रहा है। फाइन। अब आपने जिस तरह से Geography पढ़ा है तो Geography के साथ साथ में आप क्या कर सकते हैं, दूसरे सब्जेक्ट्स, दूसरे सब्जेक्ट्स जैसे आपका साइंस है, ठीक है, सिविक्स है, हिस्ट्री है, ये सारी चीजें, मैथ्स है, तो ये सारा सब कुछ क्या कर सकते हैं, बहुत आसानी से Magnet Brains पे पढ़ सकते हैं। क्यों? क्योंकि Magnet Brains पे, Magnet Brains और एकमात्र ऐसा चैनल है जो फ्री ऑफ कॉस्ट क्या कर रहा है, आपको वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइड कर रहा है, कंप्लीट वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइड कर रहा है। ऐसा नहीं कि एक चैप्टर दो चैप्टर आधा पूरा, ठीक है, वो कंप्लीट वीडियो लेक्चर प्रोवाइड कर रहा है फॉर क्लास फोर्थ, फोर्थ ही नहीं, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स, सेवंथ, फोर्थ से लगा के ट्वेल्थ तक। तो मतलब अगर आप अभी सेवंथ में हो तो चिंता छोड़ दो कि आपकी ट्वेल्थ तक की पढ़ाई कैसे होगी, ट्वेल्थ तक की पढ़ाई Magnet Brains पे होगी, सारी चीजें आप पढ़ सकते हैं, ठीक, फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ सकते हैं वीडियो लेक्चर्स, क्योंकि सारे YouTube पे और वेबसाइट पे अवेलेबल है। क्लियर है? आपको क्या करना है, आपको अपने जूनियर्स और सीनियर्स को बताना है, हमारी जो कम्युनिटी है, हमारी जो फैमिली है, इसे बड़ा करना है और, ठीक है, ये सारा सब कुछ मुझे आपको बताना था। I hope you enjoyed it, सारी चीजें समझ में आई है। ये लास्ट वीडियो लेक्चर नहीं है, क्यों? क्योंकि अभी do you know facts जो चैप्टर के हैं वो सारे सब कुछ हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर तक के लिए क्या करना है, till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.